फ्रेंड्स, सावन का महीना चल रहा है तो यहाँ पे मैंने बनाया है भगवान शिव के लिए भोग प्रसाद। तो चलिए इसे बनाना सीख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है दो कप मिल्क पाउडर, एक कढ़ाई में इसे डाल देंगे। ध्यान रहे अभी मैंने गैस को ऑन नहीं किया है। इसके बाद डालेंगे एक कटोरी दूध, या आप जिस कप से मिल्क पाउडर ले रहे हैं उसी कप से दूध ले लें। ये दूध गर्म करके उसके बाद ठंडा किया हुआ दूध है और उसके बाद इसे हम अच्छे तरीके से इसे ऐसे ही मिक्स करेंगे। ध्यान रहे इसे मिक्स करने में तीन से चार मिनट का समय लगेगा। बढ़िया से इसे मिक्स कर लेना है ताकि कोई लम्स न रहे। उसके बाद मैंने गैस को यहाँ पे ऑन कर लिया है। अब क्या करेंगे कि एक कप चीनी लेंगे, जिस कप या कटोरी से मिल्क पाउडर लिया है उसी से दो कप यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर के लिए एक कप चीनी का यूज किया है। चार इलायची डाल देंगे छिलके हटा के, इन्हें हम बढ़िया से एकदम से फाइन पाउडर की तरह पीस लेंगे। अब यहाँ मैंने लिया है देसी घी, तो आधी कटोरी देसी घी लिया है जिसमें से मैंने थोड़ा सा घी बचा लिया है, बाकी डाल दिया है और इसे भी हम इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम हम एकदम से लो रखेंगे और लो फ्लेम पे इसे हम बढ़िया से पहले मिक्स कर लेंगे। उसके बाद ये पिसी हुई चीनी को भी इसमें डाल देंगे। सारी चीज़ों को हम लगातार चलाते हुए इसे हम पकाएंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से बनाइएगा ना मिठाई, बहुत बढ़िया मिठाई बनके तैयार होगी। आप इसे भोग प्रसाद के लिए बना सकते हैं या ऐसे भी आप खाने के लिए मिठाइयाँ बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि चलाते चलाते मुझे लगभग पाँच से छः मिनट हो गया था, तो ये थोड़ा थोड़ा सूखने लगा है। तो अभी इसे हम थोड़ी देर और पकाएंगे इसी तरीके से चलाते हुए। तो इस पूरे प्रोसेस में गैस का फ्लेम लो ही रखना है। लो फ्लेम पे ही ये अच्छी तरीके से पक के तैयार होगी और तभी आपकी मिठाई बहुत बढ़िया बनेगी। तो इस बात का ध्यान रखना है। तो इसे लगातार यूं ही चलाते रहेंगे, एकदम से दानेदार बिल्कुल मावा की तरह ये बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, सिर्फ दो कटोरी मिल्क पाउडर से इतने सारे मावा तैयार हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो अब क्या करेंगे कि जब ये एकदम से, ये देखिए एकदम से ड्राई हो चुकी है, नीचे से घी छोड़ने लगा है, तो इसे थोड़ी देर और चलाने के बाद गैस को हम कर देंगे बंद। और गैस बंद करने के बाद भी जब तक बर्तन गर्म रहे इसी में हम छोड़ देंगे और उसके बाद ही हम इसे निकालेंगे। तो ये देखिए, ये बहुत बढ़िया से इसमें से एक अच्छी सी सौंधी सौंधी खुशबू आने लगी है। तो इसे फिर से हम मिक्स कर लेंगे और चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो जब इसे एक प्लेट में निकालेंगे, अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, तो इसे हम 10 मिनट के लिए पंखे के नीचे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ये ठंडा हो जाए तभी हम इससे पेड़े बना लेंगे।
तो लगभग 10 मिनट के बाद मैंने इसे चेक किया तो ये हल्का ठंडा हो चुका था। तो जब ये हाथ सहन करने लायक हो सके, एकदम से ठंडा नहीं करना है, तो बची हुई जो घी थी उसे मैंने यहाँ पे लगभग दो चम्मच के बराबर इसमें डाल दिया है। और अब इसको हम बहुत बढ़िया से गूंध लेंगे। एकदम जैसे हम नरम आटा गूंथते हैं उसी तरीके से इसे मिक्स करके गूंद लेना है। बस ये बहुत बढ़िया से गूंद के तैयार हो चुकी है। तो इस तरीके से गोल गोल छोटे छोटे हम पेड़े बना लेंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पे मैंने भगवान
यहाँ पे भोग प्रसाद बन के तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और इसे ज़रूर से बनाएं।